कि अग्दम सीधी बात में आप सब का स्वागत आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडियर मैं हूँ आपके साथ हरीश अस्वाल एकदम सीधी बात में आज हमारे महमान है कैलाज सोनी जी केलाज सोनी जी मेंबर ऑफ राज्यसवा है 2018 से और सोनी साब को बाबु जी के नाम से जाना जाता है बाबु जी का एक उनके ओपर उन्हें जैसे बताया कि बहुत एक आधरनी रूप से उनको देखा जाता है बड़ी जिम्मेदारी से उनके देखा जाता है जंता उनको जब पाबुजी कहती है तो समझ लोंकि जिम्यडारी दुगनी-टिगनी हो जाती है तो सोनी सब अब् I mean जिम्यडारी आपकी की हो इदiva को घर चल यह आपावका जिति लेंड हृँ तो सोनी सब आपने के अपने आपने जो कारेकाल आपका रहा है 1978 में आपने जबलपूर विश्विध्याले से आपने ग्रेजवेशन की 1900 और उसके बाद आपने LLB की आप वकालत भी अच्छे से जानते हैं राजनीती भी अच्छे से जानते हैं जिस तरह का भाशा का प्रियोग आजकल राजनीती में हो रहा है वो किस तरह किस तरह से आप लेते हो उसको और कितना सही है वो नहीं है राजनीत में यह गलत प्रेज है जी पहले इतना सद्वाव था आपस में जी लेकिन आजकल टोटल पुलिटिकल सर्किल में ग्राव अटा रही है और बूलने में तो विशेश कर जी और इसमें सुधार होने की बहुत आउशकता है अन्यता पुलिटिकल सर्किल के प्रती अनास्था बढ़ेगी इसमें जी बैसे तो टोटल समाज में समाज में ही ये सिंचियर्टी कम हो रही है समाज में ही ये प्रवर्ती दीरे दीरे सदभाव की अच्छे बेवहार की ठीक बासा के प्रियोग की इसमें सकल समाज में ग्रावट आ रही है और उसका रिपरकसल पुलिटिकल सेक्टर में है लेकिन पुलिटिकल सेक्टर को टोल करने की भूमी का अदा करना चाहिए यदि हम ठीक ढंक से बिवहार करेंगे ठीक संबाद करेंगे तो इसका अनुसरन समाज करेगी ये ठीक नहीं अभी वरतमान की जो परिस्थेती है ये मर्यादा पहले पार्लमेंट का भी अपन पुराना प्रोसिडिंग उठाके देख करते हैं कि ये मर्यादा बनी हुई थी लेकिन अब ये मर्यादा काफी नीचे आ गई है कहीं कोई इसमें कहीं ब्रेक लगता दिखाई नहीं दे रहा है तो सोनी सब मैं कहूं इसमें अब आप लोगों की भूमीका और ज्यादा बढ़ जाती है बिलकुल हमारी भूमीका तो हमेशा से इस चीज के अलुचक रहे हैं कि सब्दों सब सही होने चाहिए और मैं आप से पूछूं कि शब्द की मर्यादा का ठेका विपक्ष का ही है क्या इसको प्रियेट करने क्या हो सकता है पूर साइची मीडिया से भी समाज से भी सब जगे दे हम टोकने का काम करेंगे और मीडिया भी इसको कंडेम करेगा अपने प्रिंट मीडिया भी इसको कंडेम करेगा और दिसा सुचक तो हमारे साहिक्तकार हैं हमारे अधर फैक्टर है उसके लिए हो गई है कि political sector हमारे जो अन्य समाज को चलाने वाले उपादान है उन सब के ऊपर चड़ गया है ओवरलैपिंग हो गई है पोलिटिकल sector की जो भुमीका नहीं होना चाहिए जहां वहां भी political sector जाता है और उसकी मानिता हम करते हैं इसमें गड़बर होती तो हमारे जो अगर आई नोज है हमारे समाज को संचालित करने वाले जो अन्य उपादान है उन सब को भी अपनी भूमी का बढ़ाना पड़ेगी और हम सब को सामोहिक रूप से ये जो गिरावत है सब्दों की मर्यादाओं की आपसी व्योहार की संबाद की इसको कंडेम करने की जिरुवत है सोनी सब आप एमर्जनसी की टाइम पे जेल में भी रहे आप लोगों ने देश के लिए बहुत कुछ किया है आप लोग बड़े होने के नाते कभी पार्टी के युवा नेताओं को इस चीज के लिए टोकते नहीं है समझाते नहीं है कि हम अपनी तरफ से कुछ ऐसे शप्धों को प्रियोग ना करें कि दूसरे को मौका मिले तो ऐसा नहीं है कि विपक्श की तरफ से ही कुछ शब्द के बान डाले जाते हैं सब्सक्राइब आपकी तरफ से भी आपकी पार्टी की तरफ से भी होते हैं तो एक बुज़ुर्ग होने के नाते देश दुनिया आप लोगों ने देखी है जिस प्रकार से आपने इस देश की कल्पना इस तरह से कभी नहीं की होगी यह मैं समझता हूं नहीं ठीक है ये बुमी का बरिष्टता किरम में तो आना ही चाहिए ये हमारा दाइब तो बनता है जो आप बोल मैं है लेकिन अपने political circle में ये सुभाव है हमारा बर्तान उबर्से से कि ये top से bottom में आती ही बात अब वहां सुधार कैसे हो ये point out करने का काम हमारे बर्तमान में सबसे प्रभावी आपका electronic media है इसके अलावा हमारा print media भी है और ऐसा नहीं है लोग notice में लेते हैं आप लोगों की बातों का संदर्व लेकर ही पार्लमेंट में अनेकों बाते हैं जो आपके media अधारित होती हैं आपकी print media अधारित होती है वो उठाई जाती हैं आपके संपाज की में आपके जो मार्ग दर्शी जो भी आपके आलेक हैं इन सब में यहां भी होना चाहिए और जो बरिष्ठे राजनेता हैं उनका दायक तो भी जो आपका कहना है उनका दायक तो जादा बनता है तो सोनी सब जिस तरह से मद्योपरदेश में चुनाओ हुए आपको क्या लगता है कि सरकार आपकी आप तो खेर positive रहोगे मैं बिलकुल समझ सकता हूँ कि आप positive रहोगे पर मैं कि जिस तरह से देख रहा हूँ कि MP में पटवारी भरती घोटाला परिक्षा 2023 और कई ऐसे मामले कि व्यापम घोटाला ये सब हुए तो आप इस तरह इसको इन सब के बावजूद आप क्या समझते हैं सरकार आपकी आ रही है या फिर काटे की टक्कर होने की संभाव प्रवेश के बाद पूलिटिकल सेनेजियों बदला है पहले राजनीत नारों के आधार पर चलती थी पहले राजनीत जो उनकी पुलिटिकल पुन्याई ये उसके कारण चलती रही तीन दसक तक चोथे दसक तक भी खानदान के कारण ये राजाराणियों का मुल्क है इसलिए 30-40 साल ये उनके पुलिटिकल जो डाइमेंसन है उनकी जो पुन्याई ये जो थाती है उसके कारण चलता रहा लेकिन अब पुलिटिकल सेनेरियों बदला है मोदीगी के बाद राजनीत इसू बेज़्ड हुई है राजनीत तोटकों से हट करके अब इनके माइने नहीं रह दै कि एक दिन हमने किसी अनुसूची जाती बर्क के लोगों के हां बोजन तर्षिया उसके बच्चे के साथ बैठ लिया उसको अपनने बोद में ले लिया तो इसके इंपेक् कीरे उनके प्रती जो हमारी आस्था है वो समाप्त होती गई तो उनका अब कोई माइने नहीं है और मोदीर जी ने जिस थाकत से इंदुस्तान को अपने आचरण से प्रमारिक्ता दी है इससे अब राजनीत इसू बेज़्ड हो गई है और आदमी नीतियों को अनभव कर र पोलिटिकल सेक्टर के लिए सबसे ज्यादा मार्गदर सी कोई दार्चनिक कोई विचारत कोई हमारे राजनेता रहे हैं तो उसमें मैं मानता हूं डाक्टर राम्मनो और लोईया ने जैनन दिन राजनीत पे बहुत बारीकी से लोगों के आचरण के लिए कंटोल करने का प पर सोने साब आप तो आप तो अपने इतना खर्चा लाइटनिंग काल पर क्यों किया अब तो फोन करने में भी डर लगता होगा कि जब कभी तुमारी गैर कॉंगरेसी सरकार बन जाये तो क्या करना जी तो उनने कहा कि मिठाई खाने में और माला पेहनाने में पेहनने में करना कब तक नहीं करना जब तक ऐसे कानून काइदे ना बं जाएं जिस से जन्दा कहें कि जह हमारी अपनी सरकार और अभी लोकर एंजन के लिए मैं अगर पुर्देस से आता हूँ मत्द प्रदेश में हमारा ये कहना है कि मानी प्रदान मंत्री जी के योगदान के साथ मानी सिहुराज सिंगी ने समाज के प्रतेक बर्ग के लिए समाज के प्रतेक दर्द के लिए लोगों को एहसास करा दिया कि हम आपके साथ कानून कायदों की विवस्था करके और उनने जन्ता को महसूस कराया कि यह हमारी अपनी सरकार है आपको बताए गरवस्त सिसू से ले करके जी और आखरी में गरीब आदमी के लिए भी लखरी का इंतजाम नहीं है तो कानूनन हर पंचायत में आज पाँच हजार रोपे की विवस्था कानूनन हर पंचायत में अपने कटनाई के समय में एक नया माडल दिया हिंदुस्तान में मद्द परदेश में वो हमारे सुराज चिंगी ने ये विवा अब आप पल्पला करी आजाजी के बाद कभी किसी के दिमाग में या आइडिया नहीं आता के गरीब आद्मी ललका ढूनने में तूट जाता है पिर साधी विवा में तो एकाद एकल छोटे किसाद की जमीन गिर्वी रखना है और बाद में नीलाम होने ही होना है लेकिन विवा भी सरकार कराएगी ये प्रियोग पूरे हिंदोस्तान के लिए ये लिए हम कहें कि ये सिवराज चिंगी ने दिया है अच्छा अच्छा मातर सक्ती के लिए ये लाडली लक्षमी तो अभी आई है बिल्कुल सोनी साभ मैं आपको लेकिन अपने पहले कारेकाल में इनने लाडली लक्षमी उनके लिए साइकिल उनके लिए किताब हैं उनके लिए ड्रेस उनके लिए एक निश्चित पर्जेंटेज के बाद पढ़ाई का सारा जुम्मा सरकार की और हर बात का विचार मात्रसक्ती के लिए किया है अभी ये लाली लक्षमी लास्ट पाइदान पे है ये केवल राजमी इसके लिए नहीं किया तो यहां जो इनेक्टमेंट है अपने शुराज चिंगी का और उसमें मानी अपने प्रधान मंत्री जी ने मिलकर की मुकमिल राजमीत की तरफ एक बात और बताएं कि ये मिठक टूटा है जो अभी आप बात कर रहे थे गोटालों की ये मिठक टूटा है कि बड़ा आदमी कोई भी अपराद करे यदि उंचे पद पे है तो छूट जाएगा अब धीरे धीरे ये अउधारना जन्ता में बन रही है कोई कितना भी बड़ा आदमी हो नेताओं के नाम तो बहुत कम आते हैं संक्ष्या में लोग कहते हैं एक दल बिसे इसके साथ हो रहा है लेकिन यदि बारीगी से आप पूरे पर भरोसा जो आप आप जैसा बता रहे हो ऐसा उनके उनको सीट के उपर जब उनकी चर्चा हो रही थी तो उनको सीट डिसाइड होने में दो तीन लिस्ट लग गई तो क्या पार्टी को भरोसा नहीं था सिवराज सिंग पर कि उनके उनके चेहरे पर हम चनाव जीत सकते हैं देखिए बैसे डेमोक्रिटिक नाम तो ये हैं किसाब आप्टर एलेक्शन MLA का राइट है ये ये बेमानी हैं किसी को भी पहले से गोसित करना और अपने काम और आचरण के आदार पे हर प्रांट में आदमी खुच चेहरा बन जाता है और अब दीरे दीरे मोदी जी के एनेक्टमेंट के कारण आचरण की प्रधानता बढ़ती जा रही है और सबको अपने आपको केंडित करना पड़ेगा कभी हमना पार्लमेंट में भी कहा कि हम निस्तूर के सलाह दे रहे हैं कि केवल आलोचना करने से काम नहीं बनेगा बहुत लंबा इतिहास से कांग्रेस की भी त्यागत परश्या की बहुत कहानिया है और बहुत से बड़े बड़े आचरण भी है हमें मोदी जी को यदी मीट आउट करना है तो हमें वैसा आचरण ख़ड़ा करना पड़ेगा केवल ठीका करने से काम नहीं चलेगा यह आदमी एक छण भी अपनी निजी जिन्दिगी के लिए जिसने नहीं दिया और यह हम बताएं आपको कि यह भरोसा आम जन्ता में इतने कम समय में जन्ता में हो गया है कि माननी परदान मंत्री जी का कोई परस्मल अजेंडा नहीं है इनकी एक एक साथ सुनका एक एक इनेक्टमेंट यही किसी बात के लिए है तो वो समाज और राष्ट के लिए है अभी आपने देखा कि उनकी मदर की डेथ के समय है आप ऐसे बिरले उदारन मिलेंगे राजनेतिक सेक्टर में एक तो सारे इंदोस्तान के नेताओं को आने नहीं दिया नहीं तो कितना आर्थिक नुक्सान होता सास की और दूसरा ये कि दो घंटे में फ्रूनल करके बंगाल की बंदे भारत क्रेन को मानी प्रदान मंत्री जी जंडा बताते हैं आपने देखा पार्लामेंट का भी ट्रेडिशन बद्रा है कि अपन सोग सिर्दान जली अर्पित करते थे और दिन्मर्गी चुट्टी हो जाती थी अब इस पे लोकधन कितना बरबाद होता है और देश का दिकास आत्मनिर्वर हिंदुस्तान का रास्ता काम के घंटे पढ़ाना पढ़ेंगे और ये अभी जैसे आपका ओबर बरिज और अंडर बरिज के मामले में करोणों आदमी आपका ये रेलवेट भाटक पे खड़ा रहता था लेकिन अभी ये काम ओबर बरिज अंडर बरिज के कितने वर्थों बाद हुआ इसमें जाखों गंटे हिंदुस्तान के आद्मियों के बचेंगे तो किसका फाइदा होगा ये ये विचा ये देश को आगे बढाने का हर सेक्टर में आपने कहा कि आपने जो पलब दिया है आपने गिनाई इसमें ये नहीं कि पॉलिटिकल गेन हो जाएगा पार्टी का गेन हो जाएगा अच्छा और यदि हमने अच्छे को यदि अच्छा कहा ये रास्ता भी पंडी तटल ब्यारी बाज़ती जिया कि जब देश युद्ध में हो ब्यार बन बयम पंचाधिकम सतम अच्छे को अच्छा कहके भी हम अपनी आइडेंटिटी प्रूब कर सकते हैं ये पॉलिटिकल सेक्टर म सोनी साहब एक चीप बताएं मुझे आप लोग अगर इतना ही अच्छा काम कर रहे हो मैं बोलू कि बहुत अच्छा है अच्छा काम करना चाहिए अगर आपको लगता है कि आप इतना ही अच्छा काम कर रहे हो तो क्या जरूत थी 55 cabinet minister को उतारने की क्या उनके चेहरे पर या मोदी जी मोदी जी मोदी जी विदान सभा भी लड़ेंगे मोदी जी आपके राजे सभा भी लड़ेंगे लोग सभा भी लड़ेंगे तो हर चीज तो मोदी जी के नाम पे नहीं हो सकती न एक सिस्टम तो होना चाहिए जिसकी आप चर्चा हमेशा से आपकी आप मैं आपी की के बातों को याद दिला दूं संग संग में जिस तरह से होता है जिसटरा ओब वक करता यहां कोई व्यक्ति विशेश वर्क नहीं करता है यहां व्यक्ति विशेश है जहां तक में एज ऑनकिड़कट की बात करूं आपका ऐसरेगे आप भी मोदी में चल रहे हैं यह इसलिए इंपार्टेंट हो गए हैं कि 2004 सामने खड़ा है यह बड़ी लड़ाई का सबसे बड़ा मोर्चा है दूसरी बात हम यह बताते हैं कि देशकाल परिस्थिती के अनुरूप यदि कोई दल अपने आपको बदलता है तो उसमें मैं कहूंगा कि यह भ जेनरेशन गैप हो गया है आने वाले समय के लिए इनकी लीडर्शिप तैयार करने का काम और तीसरी बात यह है कि किसी को अहंकार नहीं होना चाहिए बाचपा में कि हम केंडरी नेता हो गए हैं एक मैसेज यह है कि हर एक को कारिकर्ता बनाय रखने के लिए भी ऐसे निरण है सारे दलों को करने की आवश्यक्ता है नहीं तो जड़ता आती है और कुर्ची का सुभाव है नीद आना दीरे दीरे सोना सुरू करते लोग इसलिए यह रॉल बदलते रहना चाहिए और दूसरा इसमें मैसेज है कि हमारा दोजार चौबीस के चुनाओं के लिए किस चैन निरने के निरी नेत्र तो करता है और मानी मोदी जी का ये चेहरा अपने आप सामने हो जाता है उनके आचरन के कारण इससे स्क्रेश्ट आचरन यदि हम कहें के हिंदुस्तान के किसी राजनेतिक दल में कोई जमाना था कि दल तो ठीक है सरकार तो ठीक है सरकार के बाहर कि उन्हें देख करके देश में चल लिया बले ही कोई पत्पे नहींगे आचार किरपलानी जी लोक नायक जैपरकास नाराएं जी आचार नरेंद्यो जी अपने और अपने कांग्रेस में रफी केमस किदवई जी माने इतने बड़े बड़े आचरण सब तरफ खड़े थे उन मुसीवत यही हो गई है कि आचरण कम बचे हैं और इतलिए मोदी को हर जगे उपस्तित होना पड़ता है धीरे धीरे दल में भी तो क्या यह सही है तो मैं वही सोनी साब वही पूछ रहा हूँ क्या यह सही है कि हर जगे मोदी जी का होना आवशक है क्या रिपोर्ट कार्ड के मैं यह पूछ रहा हूँ क्या हर जगे मोदी जी का होना आवशक है क्या आपके कारे कारियों के ओपर डिसीजन नहीं होना चाहिए जनता का आपने कुछ अच्छा काम किया है तो आटोमेटिक लिए आपके सरकार बनेगी हर जगे मोदी जी का होन लेकिन मोदी जी का आचरण अभी हम नहीं कहते हैं यह बात वर्ल बैंक की रिपोर्ट कहती है कि पचाथ वर्सों में जो काम होना था वो मोदी जी की सरकार ने छे वर्सों में पूरा कर दिया है हर सेक्टर में आप भी बहुत विग्जी आदमी हैं हिंदुस्तान मारके सारे बुद्धी जी भी मांते हैं कि इतने कम समय में इतनी तेजी से हिंदुस्तान सारे सेक्टरों में हम दादे से कहते हैं हर सेक्टर में अभी आप दबाई को ले लो COVID की अरे पहले कितनी बीमारी आई ये तो बहुत बिकट बीमारी थी अरे बारा साल चुछा साल हम कोई दबाई नहीं मना पाएं एक साल के बीतर दबाई दुनिया के सबसे अच्छी दवाईयों में और इसके अलावा नाकेवल हिंदुस्तान जो हम कहते हैं बसु देव पुटु मुकम इसको जिया है हिंदुस्तान में इसको सिद्धता दी है इसको प्रमानिकता दी है यह मोधी जी इसलिए मोधी जी जो है चारों दिसाओं में मोदी जी सब तरब दिखाई देते हैं और उनकी अधिमानियता होती जाती जैसे यूपी में यूपी में भी वो चेहरा ऐसा है कि अपने आप कारियों के आधार पे कोई चेहरा गठित होता जाता है इतना कानून व्यवस्था की द्रश्टी से रद्धी प्राम और सारी चीजों में इतनी ताकत से निस्पक्षिता से कारवाई करते करते आदमी का ये चेहरा बनता है तो इसलिए अभी मोदी जी का आचरण सर्वस्था आचरण यदि हमका है तो अधिश योगती नहीं हो बिल्कुल तो आपने जिस तरह से बात करी कि उत्तरपरदेश के शासन को लेकर क्या ऐसी कुछ चर्चाएं चली है कि शायद योगी जी को भी MP का चुनाव लड़ना पड़ सकता है क्या ये मतलब सूत्रों के हवाले से हमारे पस ख़बर आती रहती है क्या ऐसा कुछ है यह यहां पर भी कुछ तब्दिली होने वाली है जी मैंने का योगी जी को भी MP का एलेक्शन लड़ने के लिए सुत्रों के हवाले से ख़बर है कि MP का एलेक्शन उनको भी लड़ना पड़ सकता है तो क्या यहां पर भी चीफ मिनिस्टर बदलने वाले है क्या योगी जी के लि की फोरम ते करेगा किस चेनापती को कहां लगाना और कहते हैं कि इस मामले में दुनिया के इतिहाद में सबसे स्रेट नायक रहें चत्रपती सिवाजी महाराज कि कब वहां किसको लगाना और अपने पूरे जीवन में कभी गलत निर्णाय आदमियों के चेन में नहीं किया वो चत्रपती सिवाजी महाराज और ऐसा चैन जिजवी दल ने किया और पनराम ठीका है तो यह इस बात को सिद्ध करेगी कि यह आप जो बोल रहे हैं यह नहीं सही था या गलत था चले मैं तो आपको ज्यादा इसके बारे में होगा तो हमारे तो सूत्रों होते हैं सूत्रों क कि हवाले साहम confirmation आप से चाह रहे थे कुछ ऐसी चर्चा है तो हमें भी बताएं पर मद्यपरदेश में मैंने देखा सूनी साब एक नारा बड़ा तेजी से चला कि शिवराज सिंग तेरी खैर नहीं मोदी तुससे बैर नहीं ऐसा क्यों हुआ मतला क्या हो गया शिवराज सि उत्तरा घंड उत्तरा पर्देश सभी जगे मोदी जी के नाम पर ही अगर लड़ा जाएगा तो ऐसे कैसे चलेगा और इस तरह के नारे होते हैं तो कहीं न कहीं पर आप यह समझ सकते हैं जो इसकी मानसिक तैयारी 2024 की नमबर एक और नमबर दो जो जड़ता है टेंपरेडिली रेक्टिफाई करने के लिए भी यह सारे इनेक्टमेंट होते हैं इससे जड़ता भी तूटती है अच्छा क्या होता है कोई एक रफ्तार में चलते चलते भी उसको परिवर्तित करो त उसमें रुची बढ़ती है यह केवल ऐसा एनेक्टमेंट है कि यह जड़ता को थोड़े पीछे करके और सारी परिस्थिती को बदला बदला और बाद में फिर उनकी अधिमानिता आपने देखा होगा कि पहली लिष्ट के बाद एक सपोकेसन आया और उसके बाद फिर उनक के लिए कहा गया कि उनके बगेर तो चुनाओ नहीं होगा फिर उनको आगे बढ़ाया तो यह पार्टी कब क्या निरने करना जी और जो पार्टी इस मामले में जितना अच्छा निरने करेगी परिणाम भी सामने आएगा तो सोनी सब आपको क्या लगता है कितनी सीटें आपकी निकल रही है MP में MP में कितनी सीटें निकालने का अंदेशा है आपको मद्दपरदेश में मद्दपरदेश में क्लियर मेजर्टी आएगी बीजेपी क्लियर मेजर्टी आ रही है बीजेपी की हमें लगता है कि कुछ कान्टे की टककर होने वाली हैं पर फिर भी आपका कहना है और हम आपको चाहेनहें कि अगर ऐसा होता है तो अम उस दिन भी अपको लाइव ले और आपको बदा ही देए देखिये स्वाव क्तर्न ऐसी होती बदलाओ का मन होता है लोगों का हर पांस साल में राजनीद में लोग मज़ा लेना चाहते कि भी अभी इनने देख लिया आप इनको देखो जैसा सुभाव आपके राजिस्थान का बन गया है लेकिन मद्द परदेश में अंत में जिस ताकत से अपने सिवराज शिंगी ने काम किया और लोगों को उनकी मेमोरी में सारी चीजें सापकी भारत सरकार ने भी मिलकर के अपने किसान संबान निदी, राजान, कादाश के दाम और विजली की आपूर्ती, सड़क के मामले में यहां लोगों को अनमोख कराया के ये विकास, विकास के बगेर ये चल नहीं सकते हम चूक न जाया और एक बार 15 महीने का जो आउसार आया कांग्रेज ने एक बार बीच में सर्कार बनी 18 में उनकी और 18 के बाद 15 महीने में ऐसा ऐसा उनने अपने आपको विदूसक के रूप में स्थाफित कर दिया और उनने जो जो गोसनाएं की थी उनको पूर्टी नहीं की और देखिये जिस मालिक का एक बार चेक बाउंस हो जाए एक बार चेक जो है जूटा थमा दिया जाए तो फिर उनकी कोई बात का लोग भरोसा नहीं करते है इस कारण से हमें लगता है कि मद्यपरदेश में बारती जन्ता पार्टी की सरकार बन जाएगी तो मतलब मित तूटेगा एक बार बीजेपी एक बार ही कॉंग्रेस का मित इस बारी MP में आप बोल रहे हैं कि तूटेगा जी जिस तरह से जन्ता हमेशा बदलाव करती है तो आपका कहना है कि इस बारी मद्यपरदेश में दुबारा से बीजेपी ही आएगी नहीं मद्यपरदेश में कंट्यूनिटी सुराज शिंगी की बनी है और दूसरी चीज अभी इनका एक्स्पोजर हो गया आपके कांग्रेस का पंद्रा माह में आने के बाद जो उनका एक्स्पोजर हुआ है इस कारण से हमारी कंट्यूनिटी देहने वारी जी तो सोनी सब आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय निकाला आपने और मैं चाहूंगा कि आप लोग एलेक्शन जीते हैं और हम आपको दुबारा से बदाही दें तब तक के लिए आप देखते रहें न्यूजवल इंडिया एकदम सिधी बात में अगली बारी चक蓉 आप के लिए लोग एक हुआते हैं तक के लिएवल इूजवल एफे शियूले कि वरोग एकष seeking कर दो से देखते हैं खांटने तक के लिए थायखते हैं तक के कुछला एक दूस्थासंदाट हैं टक कर दो さ दो С़स्वाहें अपका इंच liberty वने वरेक्ころ आपका